उत्तर प्रदेश में अध्यक्ष खोजो अभियान के तहत भाजपा ने महीनों मशक्कत की और उसके बाद पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व इस नतीजे पर पहुंचा कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट नेता भाजपा के भूपेंद्र सिंह को कमान सौंपी जाए। चौधरी भूपेंद्र सिंह चुनावी राजनीति में खुद तो बहुत सफलता उनको कभी नहीं मिली, लेकिन बूथ प्रबंधन वो जानते हैं, ऐसा पार्टी में कहने वाले हैं लोग। लेकिन सबसे बड़ी खूबी या कहिए सबसे बड़ी सियासी जरूरत उनको अध्यक्ष बनाए जाने की ये रही इस बार कि वो जाट बिरादरी से आते हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय लोकदल से जो मुकाबला करना पड़ रहा है और उस पर जो किसान आंदोलन की छाया है और टिकैत परिवार के साथ जो भाजपा की अनबन है, इन तमाम समीकरणों को देखते हुए भाजपा को पश्चिमी उत्तर प्रदेश भर की तमाम सीटों पर निर्णायक प्रभाव छोड़ने वाली इस ताकतवर जात का आ, मान और उसका आ, मन दोनों संतुष्ट करने की जरूरत थी, इसलिए bhupendrachaudhary को खोजकर लाया गया। अब bhupendrachaudhary जाटों को कितना भाजपा के साथ जोड़ पाएंगे, रालोद से अलग कर पाएंगे, एक प्रश्न खड़ा होगा। दूसरी, किसान आंदोलन के चलते जो नाराजगी है वो। तीसरा, टिकैत का परिवार, अभी आपने देखा होगा टेनी और टिकैत के बीच में अंताक्षरी हो गई थी। तो ये तमाम मुद्दे हैं, लेकिन इन सबके बीच में एक बड़ा प्रश्न ये भी खड़ा होता है कि क्या भाजपा सरकार पूरब से और संगठन पश्चिम से इस फॉर्मूले पर चल रही है अब? क्योंकि उत्तर प्रदेश में अध्यक्ष पार्टी के और संगठन महामंत्री दोनों पश्चिम से हैं, मुरादाबाद से अध्यक्ष और बिजनौर से संगठन महामंत्री और गोरखपुर से सरकार के मुखिया। तो सरकार पूरब से, सरकार का चेहरा पूरब से, संगठन के चेहरे पश्चिम से। क्या ऐसे भाजपा पूरब पश्चिम के गणित को साधने की कोशिश कर रही है? हाँ, कोशिश करती तो दिख रही है, लेकिन इसका नतीजा ये तय करेगा कि भाजपा का ये नया प्रयोग कैसा है, कितना सफल है। और पहला इम्तिहान स्थानीय निकाय के चुनाव में इसी साल के अंत में हो जाएगा। सरकार पूर्व से, संगठन पश्चिम से, ये जो नया फार्मूला लेकर भाजपा आई है, क्या ये भाजपा को के विजय रथ को आगे बढ़ाने में सफल रहेगा या भाजपा के इस प्रयोग की काट विपक्षी दल खोज पाएंगे?